हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे सींग दाना और सींग दाना हम बनाएँगे बिल्कुल इजी और सिंपल तरीके से, सिर्फ़ 10 मिनट में घर पे बनाएँगे। देखते हैं कैसे बनाना है इसको। इसके लिए हमें कुछ खास कुछ सामान नहीं चाहिए, बहुत इजी तरीके से ये बन जाता है। इसके लिए मैंने लिया है एक कप मूंगफली दाना और अब मैं इसको एक बड़े बाउल में सोक होने के लिए रख दूँगी। तो इसमें मैंने एक कप मूंगफली दाना में लिया है एक ही कप पानी। इस पानी में मैं हाफ़ टी स्पून salt add करूँगी और उस salt में हम अपना मूंगफली दाना सोक करके रखेंगे। ये देखिए मैंने salt डाल दिया है और अब इसको मुझे अच्छे से आप मिक्स कीजिए। इस salt को बिल्कुल हमें पानी में डिज़ोल्व करना है। देखिए हमारा पानी फिर से ट्रांसपेरेंट हो गया है। अब हम इसमें अपना मूंगफली दाना डालकर पाँच मिनट के लिए उसको सोक होने के लिए रख देंगे। ये देखिए मैंने मूंगफली दाना इसमें डाल दिया और उसको पाँच मिनट के लिए हम सोक होने के लिए रख देंगे। जितने हमारा मूंगफली दाना सोक हो रहा है, उतने हम लो फ्लेम पे अपना salt जिसमें हम इसको रोस्ट करेंगे, हम उसको गर्म होने के लिए रख देते हैं। देखिए मैंने कढ़ाई में salt गर्म होने के लिए रख दिया। ये salt मैं रेगुलरली यूज़ करती हूँ, इसलिए ये इस कलर का हो रहा है। इसे मैं Peanuts में, पॉपकॉर्न बनाने में, बेकिंग में, सभी चीज़ों में ये सेम salt यूज़ करती हूँ मैं। अब हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं तो हमें अपने Peanuts को छान लेते हैं एक स्टेनर से और दो मिनट के लिए इन्हें ऐसे ही रखे रहने देंगे। इतने हमारा नमक भी गर्म हो जाएगा। तो हमारा नमक गर्म हो चुका है तो हम उसमें अपने Peanuts डाल देते हैं। मैंने अपने Peanuts नमक में ऐड कर दिए और अब हम इसको रोस्ट करेंगे अच्छे से नमक में। तो यह हमारा सींगदाना बन के रेडी हो जाएगा। अगर हम इन इन्हीं Peanuts को बिना पानी में सोक किए ऐसे ही नमक में भून लेते हैं तो वो हमारे साल्टेड Peanuts बन के रेडी हो जाते हैं। और ये हमारा सॉरी साल्टेड नहीं, रोस्टेड Peanuts बन के रेडी हो जाते हैं। और ये हमारे साल्टेड Peanuts बन के रेडी होंगे, ये सिंगदाना बन के रेडी होगा। वो वाला जब हम खाते हैं तो हमें थोड़ा मतलब अलग टेस्ट आता है। इसको खाने में ऐसा लगता है कि नेचुरली इसमें salt है। तो हम इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। और ये देखिए जैसे जैसे हमारा सिंगदाना बन रहा है, हमारा जो मूंगफलियाँ हैं वो रोस्ट होती जा रही हैं, वैसे वैसे इसके ऊपर से नमक अपने आप हटता जा रहा है। जैसे हम एक बार डालते हैं, फर्स्ट टाइम बनाते हैं तो ऐसा लगता है कि अरे इतना सारा नमक मूंगफलियों पे चिपक गया, ये कैसे हटेगा। वो जैसे जैसे आप उसको अपने आप रोस्ट करते रहेंगे वैसे वैसे वो पूरा नमक हट जाएगा। और हमारा सींगदाना देखिए बन के लगभग रेडी हो चुका है, बिल्कुल मार्केट टाइप का हमारा सींगदाना बन रहा है। और अब हम अपने फ्लेम को बंद कर देंगे और अपने सिंगदाना को निकाल लेते हैं। ये देखिए, और इसमें जो थोड़ा सा सिंगदाना बहुत ज़्यादा हो गया है, उसको हम अलग कर देंगे। मैं इसको निकाल कर एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। ये देखिए, मैंने इसको बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया और कितना अच्छा सुंदर हमारा सिंगदाना बन के रेडी हुआ है। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड share कर दीजिए और हमारी रेसिपी ट्राई कीजिए। Thanks for watching our video.